आप 22 जनवरी को जब अविध्धा में प्रभुराम विराजमान हो अपने घरों में भी स्री राम जोती जलाएं दिपावली मनाएं 22 जनवरी की शाम पूरे हिंदुस्तान में जगमग जगमग होनी चाहिए लेकिन साथ ही मेरे सभी देशवासियों से एक करबद प्रात्रा और भी है हर किसी की इच्छा है कि 22 जनवरी को होने वाले आयोजन का साच्छी बनने के लिए वो स्वयम आयोध्या आएं लेकिन आप भी जानते हैं कि हर किसी का आना संबव नहीं है आयोध्या में सबका पहुंतना बहुत मुश्किल है और इसलिए सभी राम भक्तों को देश भर के राम भक्तों को उत्तर पदेश के विशेश करके राम भक्तों को मेरा हाथ जोड़ करके प्रनाम के साथ प्रार्थना है मेरा आग्रह है कि 22 जनवरी को एक बार वीधी फुर्वक करकम हो जाने के बाद तेश तारी के बाद अपनी सुभीता के अनुसार वो अयोध्या आएं अयोध्या आने का मन 22 तारी को न बनाएं प्रभु राम जी को तकलीव हो ऐसा हम भक्त कभी कर नहीं सकते हैं प्रभु राम जी पधार रहे तो हम भी कुछ दिन इंतजार करें साड़े 500 साल इंतजार किया है कुछ दिन और इंतजार कीजिए और इसलिए सुरक्षा की लिहाद से व्यवस्ता के लिहाद से मेरी आप सबसे बार बार प्रार्थना है कि कृपा करके क्योंकि आप प्रभु राम के दर्शान अयोध्या का नव्य भव्य दिव्य मंदिर आने वाली सदियों तक दर्शन के लिए उपलब्द है आप जन्वरी में आए फरवरी में आए मार्च में आए एक साल के बाद आए दो साल के बाद आए मंदिर है और इसलिए बाद जन्वरी को यहां पहुंचने के लिए भीढ़ बाद करने से आप बचिए ताकि हाँ जो व्यवस्ता रवद मंदीर के जो व्यवस्तापक लोग हैं मंदीर का जो ट्रस्ट हैं हमें इतना पवित्र काम उन्हों ने किया हैं इतनी मेहनत करके किया है पिछले तीन चार साल से दिन रात काम किया है उनको हमारी तरफ से कोई तकलिफ नहीं होनी चाहिए और इसलिए मैं बार बार आगर करता हूं कि 22 को यहां पहुंचने का प्रयास हम न करें कुछी लोगों को निमंत्रन गया है वे लोग आएंगे और 23 के आना बड़ा सरल हो जाएगा